नमस्कार दर्शकों, आज बात करेंगे भारत की कामयाबी से किस तरह ब्रिटेन को मिर्ची लग रही है। दूसरी तरफ बात करेंगे कि जिस भारत को लूटकर ब्रिटेन विकसित देशों की श्रेणी में शामिल हुआ था, आज वही ब्रिटेन है जो बर्बादी की राह पर चल दिया है और ब्रिटेन की हालत खराब होती जा रही है। दोस्तों, बाकायदा उदाहरण के साथ आपको समझाऊंगी। उससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर लीजिए, क्योंकि आज think tank के इस मंच के माध्यम से हम जवाब देंगे ऐसे लोगों को जो भारत की कामयाबी से जल रहे हैं और ऊल जुलूल बयान कर रहे हैं, जिसकी, जिसमें एक जो शामिल है वो ब्रिटेन भी है, वही ब्रिटेन जिसने भारत को लूट कर कंगाल कर दिया। दोस्तों, कहते हैं कि समय का पहिया कभी नहीं रुकता, जो जिसका उदाहरण है आज का समय, भारत और ब्रिटेन का समय। एक समय था जब ब्रिटेन भारत पर अत्याचार कर रहा था, देश को गुलाम बनाया हुआ था, देशवासियों पर अत्याचार कर रहा था और भारत को लूटा खसूटा। जो भारत सोने की चिड़िया कहलाता था, उस सोने की चिड़िया को लूट लूट कर कंगाल कर दिया। अनुमान लगाया जाता है कि यहाँ पर करीबन करीबन 48 ट्रिलियन डॉलर स्टर्लिंग की जो संपत्ति है ब्रिटेन भारत से लूट कर ले गया, जिसमें एक बेशकीमती हीरा जो हमारा है वो कोहिनूर, वो अलग से है, जिसको ये लोग चुरा कर ले गए, भारत से ब्रिटेन ले गए। खैर दोस्तों, यहाँ पर ये सारी चीजें चल रही थी, भारत को लूटा तो लूटा इन लोगों ने, भारत में अकाल जब पड़े तब करोड़ों लोगों की मौत का कारण भी ये ब्रिटिश साम्राज्य बना। इन्होंने जो अकाल के समय पर लोगों को ऐसे ही छोड़ दिया, कोई व्यवस्था नहीं की और लोग भुखमरी के कारण करोड़ों लोग मर गए, जिसमें सबसे भयानक जो अकाल पड़ा था 1943 में पड़ा था, जो बंगाल में पड़ा था। ना वहां के लोगों को अनाज उपलब्ध कराया गया, ना खाने की चीजें उपलब्ध कराई गई और लोगों ने कंग, जो है, अ, लोगों ने भुखमरी में अपना दम तोड़ दिया, जिससे इन ब्रिटिश साम्राज्य के अत्याचारों का पता चलता है। खैर दोस्तों, होता होगा कि वि-, ब्रिटिश साम्राज्य का जो सूरज था कभी नहीं डूबता, ये कहा ही जाता है, क्योंकि अस्सी, करीबन 80 देशों पर ब्रिटेन ने शासन किया था। और यहाँ पर 1913 से अगर 1922 के आंकड़े अगर मैं आपको बताऊं तो आप चौंक जाएंगे दोस्तों। यहाँ पर विश्व भर की 25% आबादी पर इन लोगों ने शासन किया था, ब्रिटिश ने, ब्रिटिश ने, अंग्रेजों ने शासन किया था। अगर भूभाग के हिसाब से आपको जानना हो तो आपको बता दूं, 3.5 वर्ग किलोमीटर भूभाग, यानी कि पूरी दुनिया का छब्बीस, छब्बीस प्रतिशत जो भूभाग है उस पर इस ब्रिटिश साम्राज्य ने शासन किया था। इसलिए कहा जाता है कि ब्रिटिश साम्राज्य का जो सूरज था, ब्रिटेन का सूरज कभी नहीं डूबता था। खैर दोस्तों, अब समय का पहिया घूम गया और उसके बाद भारत ने, जिस भारत को ये लोग कंगाल करके गए थे, उसने अपनी मेहनत के साथ सफलता की सीढ़ियां चढ़ी और अपनी कामयाबी को हासिल कर कर दिखाया। उसी का नतीजा है कि ब्रिटेन को पीछे पछाड़ते हुए भारत विश्व भर की पांचवी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बन चुका है।
जिसके बाद भारत की ये कामयाबी यहाँ पर ब्रिटिशर्स को रास नहीं आई थी। उसके बाद भारत ने ब्रिटेन को एक और झटका दे दिया। भारत चंद्रयान थ्री लॉन्च करके भारत चंद्रमा पर, चंद्रमा के दक्षिणी भाग पर सफलतापूर्वक लैंड किया, जिसके बाद तो इन लोगों की चिड़न का ठिकाना नहीं था। जिसका कारण है कि ब्रिटेन के एक news चैनल बीबीसी, जिसके एक एंकर कहता है कि भारत में 70 करोड़ लोगों के पास टॉयलेट की व्यवस्था नहीं है। अब यहाँ पर इन लोगों को कौन समझाए? शायद बीबीसी को अपने जो एंकर्स हैं वो रखने या नहीं आते, ये कम पढ़े लिखे जो एंकर्स को इन्होंने हायर किया हुआ है उन्हें शायद ये कौन से जमाने की भारत की बात कर रहे थे वो मैं नहीं जानती। लेकिन आज यहाँ पर जो योजना भारत सरकार ने चलाई, फ्री में जो है यहाँ पर लोगों के घरों में शौचालय बनवाए, उसका नतीजा ये है कि यहाँ पर अब हर घर में शौचालय है। करीबन यहाँ पर कुछ ही ऐसी आबादी होगी जो इस योजना को जिसका जिसका फायदा उन्होंने खुद ही जानकर नहीं उठाया, क्योंकि भारत सरकार ने तो ये योजना चलाई ही थी, लेकिन कुछ यो लोग ऐसे हैं जिन्हें ये योजना रास नहीं आई, या फिर कुछ ऐसे हैं जिन्होंने इसका फायदा उठाना नहीं चाहा, जिसकी वजह से यहाँ पर कुछ आबादी ऐसी रह गई होगी। लेकिन दोस्तों, सरकार ने जो किया हमारे देश के लिए, जिसका नतीजा ये है कि भारत में अब हर घर में टॉयलेट है। यहाँ पर शायद बीबीसी के एंकर को ये नहीं पता था। खैर दोस्तों, इसके अलावा देखिए यहाँ पर एक और जीबी news चैनल है, जो है अखबार है, उसमें एक चीज पब्लिश होती है जिसमें पब्लिश होता है कि भारत अगर चंद्रमा पर पहुंच रहा है, हमारे पास इतने पैसे हैं, तो 2.3 जो ट्रिलियन डॉलर जो कि स्टर्लिन है, स्टर्लिन है ब्रिटेन से भारत मदद के तौर पर आए थे, वो हम वापस कर दें। देखिए अब नीचता की यानी कि जो यहाँ पर इस तरह की जो हद है वो तो यहीं पर पार हो गई है, क्योंकि अगर किसी की मदद की जाती है तो उससे मदद, जो मदद के तौर पर कुछ भी दिया जाता है वो वापस नहीं मांगा जाता। खैर दोस्तों, ये तो रही दूसरी बात, लेकिन ये शायद ये जो news चैनल वाले हैं ये भी यहाँ पर अपने आंकड़ों को नहीं देख पाए। ब्रिटेन ने ये घोषणा जरूर की थी कि भारत को वो 2.3 ट्रिलियन ट्रिलियन पाउंड जो है स्टर्लिन देंगे जरूर, लेकिन यहाँ पर भारत ने मना कर दिया था कि ये जो मात्रा आप दे रहे हैं वो कुछ भी नहीं है, हमें ये नहीं चाहिए, तो ये नहीं आया। लेकिन यहाँ पर इन लोगों को शायद होश ही नहीं है कि इनके देश में हो क्या रहा है। खैर दोस्तों, यहाँ पर अब बात ये आती है कि यहाँ पर जो ये जो पैसा आता है, वैसे भी भारत सरकार के पास नहीं आता, एनजीओ के पास आता है, और एनजीओ आजकल जो खुलासे हो रहे हैं उसमें साफ-साफ नजर आ रहा है कि एनजीओ, जो विदेशी पैसा एनजीओ के माध्यम से देश में आता है, भारत में आता है, वो ज्यादातर भारत के खिलाफ ही यूज किया जाता है, भारत विरोध में यूज किया जाता है। इसलिए हम तो यही सोचेंगे कि जितना जल्दी हो सके जो पैसा बाहर से आ रहा है वो बंद हो जाए। दोस्तों, अब मैं जो बात कर रही थी कि ब्रिटेन की हालत बहुत ज्यादा खराब हो रही है, उसका एक उदाहरण दे देती हूँ।
दोस्तों, ब्रिटेन की जो महारानी है, हाल ही में उनका निधन हो गया था, उसके बाद नए राजा बनाए जा रहे थे, जिसके बाद इनके यहाँ पर जो कोरोनेशन सेरेमनी होती है उसके लिए इन लोगों के पास, यानी कि ब्रिटेन के पास पैसा नहीं था कि अपने राजा की कोरोनेशन जो सेरेमनी है वो कर सके। यानी कि ब्रिटेन की हालत का जो पता है इसी से लगाया जा सकता है। जबकि जो ब्रिटेन की जीडीपी रेट है, यानी कि जो जीडीपी है वो पर कैपिटा जीडीपी भारत से सत्रह गुना ज्यादा है। तो इससे अंदाजा लगाया जा सकता है कि जो ब्रिटेन है किस हालत पर पहुंच चुका है। खैर दोस्तों, इस ब्रिटेन ने भारत को लूटा खसूटा, भारत के साथ अत्याचार किया, लेकिन दोस्तों अब यहाँ पर हम इन चीजों को भी नहीं भूल सकते कि जिन अंग्रेजों ने हमारे साथ अत्याचार किया, हमारे देश के ही लोगों ने उनके साथ किस तरह की बातें की और अपने ही देश के विरोध में आ गए। जी हाँ, मैं बात कर रही हूँ उन स्वतंत्रता सेनानियों की जो सबसे बड़े कहलाते थे, महात्मा गांधी और जवाहरलाल नेहरू, जो देश के प्रधानमंत्री भी पहले बने। यहाँ पर दोस्तों आजादी के समय पर, आजादी से पहले ये बात चल रही थी कि जो भारत का झंडा तय हो गया था उसमें ये कहा जा रहा था कि यहाँ पर इन लोगों, महात्मा गांधी और जवाहरलाल नेहरू के द्वारा ये कहा गया था कि तिरंगे में एक कोने पर यूनियन जैक भी होना चाहिए, क्योंकि वो खुशी-खुशी हमें सत्ता सौंप कर जा रहे हैं। यानी कि हमारे देश के ही सबसे बड़े स्वतंत्रता सेनानी ये भूल गए कि किस तरह का अत्याचार इन ब्रिटिश साम्राज्य के, यानी कि अंग्रेजों ने हमारे देश पर किया है। हमारे लोगों को सरेआम गोलियों से भून डाला, जिसका उदाहरण है जलियांवाला बाग, कि किस तरह हजारों की संख्या में लोग थे और हजारों की संख्या में लोगों को दिन दहाड़े गोलियों से भून कर मार डाला। दोस्तों उसके अलावा हमारे देश के जो स्वतंत्रता स्वतंत्रता सेनानी थे उनको किस तरह बेकसूर स्वतंत्रता सेनानियों को काला पानी की सजा काटने पर मजबूर किया। हमारे देश के स्वतंत्रता सेनानी भगत सिंह आजाद, उन्हें फांसी की सजा सुना दी गई उनके साथियों समेत। दोस्तों हमारा देश ये जख्म, ये घाव कभी नहीं भूलेगा। और यहाँ पर जो हमारे स्वतंत्रता सेनानी कहलाते थे, जो हमारे स्वतंत्रता आंदोलनकारी कहलाते थे, वो लोग ही ये बात भूल गए कि इन लोगों ने हमारे साथ क्या किया। और इन लोगों की मंशा देखिए कि किस तरह हमारे देश के तिरंगे में ये यूनियन जैक को शामिल करना चाहते थे, ताकि देश का हर देशवासी सदियों सदियों तक ये समझता रहे, जानता रहे और याद रखे इस जख्म को जो अंग्रेजों ने देश को दिया है। ये करना चाहते थे ये लोग, लेकिन ये लोग भूल सकते हैं, महात्मा गांधी भूल सकते हैं, कांग्रेस भूल सकती है, जवाहरलाल नेहरू भूल सकते हैं कि इन देश के साथ अंग्रेजों ने क्या किया, लेकिन देश की जनता ये जख्म कभी नहीं भूलेगी, क्योंकि ये जो ये जो अत्याचार हुआ वो देश की जनता के साथ हुआ। देश की जनता के साथ ही इन लोगों ने अत्याचार किया, देश की जनता को मौत के घाट उतारा, देश को लूटा, करोड़ों लोगों की जो है मौत का कारण ये लोग बने, अंग्रेज बने, लाखों लोगों की इन्होंने हत्या की। ये देश कभी नहीं भूलेगा, चाहे कोई भी भूल जाए। लेकिन आज इन्हीं के मुंह पर ये करारा जवाब है जो हमारा देश कामयाबी की बुलंदियों को हासिल करने पर चल पड़ा है और कर भी रहा है, और दूसरी तरफ ये ब्रिटेन है जो बर्बाद होने की कगार पर पहुंचने ही वाला है। तो दोस्तों, आज की वीडियो में बस इतना ही। फिर मुलाकात होगी ऐसी वीडियो के साथ, तब तक के लिए देखते रहिए think tank.